आज ग्रुप पुरुनमा उत्सव मनाय जा रहा है और यहां खेतनात आस्रम है उसके जो अपने संत है उनसे हम बात चीत करते हैं अपने भगत जनों के बारे में क्या कहते हैं वाबा प्रणाव जो आपके मेंध संकरनात आज अब देखिये यह तो एक परंपरा का परव हे गुरु पुरणमा का परव है व्यास पुजा के नाम से जानते हैं तो आज जो सारे देश में गुरु पुरणमा का परव मनाया जाता है पुजे बाबा खेताना जी की समादी इस्तल पर सभी भगत प्राचीन समय से जुड़े हुए है तो उसी समय से परंपरा इसी मुनियों की चली आ रही है तो इस पर जो भी भक्त जन आत करते हैं अपनी आस्ता लेकर आते हैं और गुरु दिक्षा ले रखिए अपने इस आस्रम से जुड़े हुए हैं तो सभी यहां आकर अपना असिरवात करते हैं जो अपनी आस्रम बना हुआ है और बहुत ही महां थे तो यह कितने वर्ष से हो चुके जो आस्रम बन रहा है देखी आश्रम तो लगबग 74 साल पुराना है तो जो बाबा खेतनाथ जी नहीं बनाया था उनका शरीर पूरा हो गया 28-92 तो आप जो खेतनाथ बाबा था उनके बारे में आप बता सकते हैं हगेतनाथ जी के बारे में तो आज सारे भक्त जानते हैं उन से परिचित हैं उनका कोई ज़ाधा समय नहीं वहा, 25 साल हुए हैं, शरीर पूरा हुए हैं तो सबी लोग उनसे जुड़े हुएं सामाजिक छेतर में आप देखेंगे तो श्क्षा के छेतर में आप देखेंगे तो कम से कम उनोंने 25 से 30 स्कूलें बनाई हैं आज उनके नाम से बना बना के उस टेम सिक्षा का भाव था, उस टेम सारे इलाके में जाकर और भावन निर्मान करा के गोर्मिंट को सौंप दिया था जिनसे आज भी जो हैं सिक्षा दिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, सिक्षा के छेतर में, गोशालाओं के छेतर में, महलाओं से डिली हमने हर साल करीब करीब पहुंता हूं कभी कोई ऐसा वाक्पी का यह हो जाए तो पहुंतने मा समर्थ हो जाता हूं तो अब गुरु पूरहनमा के बारे बस हम बाबा के आशुरवाद लेने आतें हैं हर साल यहांपर ये लिए बाबा की जाने ने में मताया है ये तो हम इसे हें रफ़ ख़ते हैं, पोज़ आटेए हमनी तो सम्डेश आए गुरूपरूपरु पहे आते हैं जी हर साल आते हैं वैसे में हमें स्टू कर दो साल पनी आपन आथा है भाब मौन